कोरोना महमारी ने कई परिवारों को तोड़ के रख दिया है कई परिवार ऐसे हैं जिनके बुढ़ापे की लाठी के साहरे छिन गए और कुछ परिवार ऐसे हैं जिन में मासूम बच्चों के सिर से अपने पालक अपने पिता अभिवावक का साया उठ गया है ऐसे बच्चों के सामने अब जीवन यापन की समस्या उठ खड़ी हुई है और इसलिए हमने फैसला किया है कि ऐसे बच्चे जिनके परिवार से पिता का साया उठ गया कोई कमाने वाला नहीं बच्चा घर में कोई कमाने वाला नहीं है ऐसे परिवारों को पाच जार रुपया प्रती माह पैंसन दी जाएगी ताकि बच्चों को जीवान आपन के लिए परिशान ना होना पड़े एसे सभी बच्चों के शिख्षा का निसुल्क प्रवंध किया जाएगा ताकि वो अपनी पढ़ाई लिखाई जारी रख सके पात्रता ना होने के वावजूद भी ऐसे परिवार को फ्री रासन दिया जाएगा ताकि भोजन का इंतजाम हो सके पर अगर इन परिवार में कोई सदस्य ऐसा है क्या पत्ती नहीं रहे तो हमारी बहन कोई उनकी पत्नी ऐसी है कि जो काम धंदा करना चाहे तो उनको सरकार की गारंटी पर बिना ब्याज का रिण काम धंदे के लिए उपलब्ध करवाया जाएगा ताकि फिर से वो अपना काम धंदा जीवन यापन के लिए प्रारंट कर सके ऐसे दुखी परिवारों को हम बे सहरा नहीं छोड़ सकते उनका सहरा हम है परदेश की सरकार है ऐसे बच्चों को भी चिंदा करने की जबत नहीं है वो परदेश के बच्चे है परदेश उनकी देखवाल करेगा परदेश उनकी चिंदा करेगा